हेलो फ्रेंड्स फिर से एक बर मैं आप सभी को मेरे चैनल में स्वाग गता है अगर अभी तग आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब केजिए मैं आपके साथ आज बहुत ही अच्छा होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो है बेशन से अगर आपका स्किन बहुत ड्राई हुआ रहता है तो उसके लिए आपका बेशन बहुत ही बेश्ट है और उसके साथ मैं इसमेड करूंगी हल्दी हल्दी तो हमारे स्किन के लिए ग्लोई इन देता है आप सभी जानते ही है कि शादी से पहले जैसे कि हल्दी का रसम रहे तो रिजन यही है कि हमारा स्किन बहुत ग्लोई हो जाए तो इसके लिए यहाँ पर मैं आड की हूँ हल् कर्ड्ड कर्ड से आपका skिन भौधी स्मूथ होता है और आपकी स्किन में एक शाइन आजाता है आप इसके साथ junior भी added कर सकते हो से थोड़े से Minister class तो इन सभी चीजों को इस तरह से मिक्स करके लेना है तो यहां पर मैं अच्छे से मिक्स करके ले रही हूँ आपको पाने अड़ करने की कोई जरूरत नहीं है अगर आपने कौड थोड़ा कम अड़ किया है तो आप इसमें रोज वोटर पर आड़ कर सकते हो उससे आपका फे नार तक छोड़ देना है या फिर ड्राइ होने तक रखना है या आप डेली भी यूज़ करोगे तो भी कुछ इश्यू नहीं होगा आपका स्किन बहुत ही ग्लू दिखेगा तो यहां पर मैं इस तरह से लगा कर अपने फेस पे लगा कर 30 मिनिट तक छोड़ दोंगी बट म इसमें आड करूंगी और एक इंग्रीडेंस आप ऐसे ही डारेक्ली यूज़ कर सकते हो बट फिर भी मैं इसमें और एक इंग्रीडेंस आड करूंगी आप इसमें अलोवेरा जेल एड कर सकते हो अलोवेरा जेल से बहुत ही स्किन हेल्थी होता है इसके लिए आप इसमें अ साबन से या फेस वाश मत करियेगा फेस आप यह यूज करूंगी कि आप नाइट टाइम में यह यूज करो और फेस धोकर आप सो जाओ इसमें मैंने यहां पर आड़ कर दिया है साउंदर या अलोवेरा जेल जो पतांजली ब्रान का है तो इससे बहुती फेस पे गलो आ जात से तो इसके लिए यहां पर मैंने यूज किया है आपको फर्स्ट यूज में ही आपके अपने स्केन में डिफरेंस पता चलेगा आपका स्केन आपको खुदको बहुती सौफ लगने लगेगा और एक शाइन आजाएगा आपके स्केन में जब आप यह यूज करोगे तो नाईट में यूज करके आप फेस को वस करके अच्छ08 से ओश कर लीजेगा और इसके बाद आप साबनिया फेस वर्स मत यूज करना आप इसे ही डारेकली यूज करके रख देना तो नाईट में यूज करना चींगा इसका इफेक्ट बहुत ही अच्छ से आजाएगा आपक प्रोचीं!